बाघ के बारे में 40 रोचक तथ्य। एक। 2022 में एक रिपोर्ट से पता चला कि सभी बाघों में से सत्तानवे प्रतिशत गायब हो गए हैं। वैश्विक परिदृश्य में सिर्फ़ 3900 बाघ ही जीवित हैं। तभी से बाघों को बचाने और इनकी संख्या बढ़ाने के लिए लोगों को जागरूक किया गया। 2022 में बाघों की संख्या साढ़े चार हज़ार के आसपास पहुँच गई है। दो। बाघ पूरी दुनिया में बिल्ली की सबसे बड़ी प्रजाति है। तीन। धरती के सबसे बड़े मांसाहारी जानवरों की लिस्ट में बाघ तीसरे नंबर पर है, जबकि पहले स्थान पर ध्रुवीय भालू और दूसरे पर भूरे भालू है। चार। बाघ अपने जन्म से एक सप्ताह तक पूरी तरह से अंधे होते हैं, जिनमें से लगभग आधे शावक वयस्क होने से पहले ही मर जाते हैं। पाँच। जन्म के बाद दो सालों तक बच्चों की देखभाल केवल मादा ही करती है। छह। हम इंसानों की उंगलियों के निशान की तरह प्रत्येक बाघ के शरीर की धारियाँ अपने आप में अलग होती हैं। सात। बाघों की रात में देखने की क्षमता मनुष्य की तुलना में लगभग छह गुना बेहतर है। आठ। इनके दहाड़ने की आवाज़ बहुत तेज होती है, इसे आप तीन किलोमीटर दूर से भी सुन सकते हैं। नौ। टाइगर की दौड़ने की रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। दस। टाइगर लगभग आठ मीटर दूर और पाँच मीटर ऊंचाई तक छलांग लगा सकते हैं। ग्यारह। इनके मांसल पैर इतने मज़बूत होते हैं कि ये मृत अवस्था में भी कुछ समय तक खड़े रह सकते हैं। बारह। एक बाघ के पिछले पैर उसके आगे के पैरों से अधिक लंबे होते हैं, जिससे उन्हें अधिक दूरी तक छलांग लगाने की क्षमता मिलती है। तेरह। ज़्यादातर बाघों की आँखें पीली होती हैं, लेकिन सफ़ेद बाघों की आँखें आमतौर पर नीली होती हैं। चौदह। बाघ की औसत उम्र 10 से 15 साल होती है, लेकिन विशेष परिस्थिति में ये 25 साल तक भी जीवित रह सकते हैं। पंद्रह। बाघ के बारे में यह भी कहा जाता है कि ये अपने इलाके को चिन्हित करने के लिए पेड़ों को खरोंचकर पंजे का निशान बनाते हैं। इसके अलावा वे इसके लिए अपने बदबूदार मूत्र का भी उपयोग करते हैं। सोलह। मादा की तुलना में नर बाघों का क्षेत्र बड़ा होता है। नर और मादा बाघ के क्षेत्र एक दूसरे से मिले हुए हो सकते हैं, लेकिन कभी भी दो नर या दो मादा का क्षेत्र आपस में मिला हुआ नहीं हो सकता। सत्रह। सामान्यतः बाघ अन्य जानवरों पर नहीं दहाड़ते हैं, बल्कि वे दूर दूर के बाघों से संवाद करने के लिए दहाड़ते हैं। अठारह। टाइगर को भूख बहुत जल्दी लगती है और ये दो से तीन हफ़्ते भूखा रहे तो इनकी मौत हो सकती है, जबकि एक सामान्य व्यक्ति तीस से चालीस दिनों तक बिना खाए ज़िंदा रह सकता है। उन्नीस।
आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि बाघ अन्य जानवरों की आवाजों की नकल भी कर सकते हैं। शिकार को अपनी तरफ़ खींचने के लिए यह तरीका इनके लिए बहुत ही कारगर होता है। बीस। बाघ अपने शिकार को गला घोंट कर मारता है, इसके अलावा गले की नस काटने के बाद खून की कमी से भी शिकार मर जाता है। इक्कीस। टाइगर का 10 सेंटीमीटर का दांत इतना मज़बूत होता है कि यह अपने जबड़े से एक झटके में अपने शिकार का गला तोड़ सकती है। 22। बाघ के बारे में कहा जाता है कि इन्हें घात लगाकर शिकार करना पसंद होता है। वैसे तो ये अधिकतर रात में शिकार करते हैं, लेकिन मौका मिलने पर ये दिन में भी हमला कर सकते हैं। तेईस। बाघों के पास बड़े बड़े गद्देदार पैर होते हैं जो उनके लिए चुपचाप अपने शिकार तक पहुँचने में मदद करते हैं। चौबीस। कहा जाता है कि यदि आप बाघ की तरफ़ देख रहे हो तो यह संभावना बहुत कम होती है कि वह आप पर हमला करे। पच्चीस। इसलिए भारत के विभिन्न इलाकों में लोग जंगलों से गुजरते समय अपने सिर के पीछे इंसान के चेहरे की तरह दिखने वाला एक मुखौटा पहनते हैं ताकि शेर पीछे की तरफ़ से हमला न करे। छब्बीस। माना जाता है कि बाघों को 10 से 20 शिकार के प्रयासों में से केवल एक बार ही सफलता मिलती है। सत्ताईस। शिकार करने के बाद बाघ मादा और शावकों का इंतज़ार करते हैं और उनके खाने के बाद ही स्वयं खाते हैं। अट्ठाईस। बाघ के बारे में यह भी देखा गया है कि किसी शिकार को खाने के लिए वे आपस में झगड़ा नहीं करते हैं, बल्कि अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं। उनतीस। वैसे तो बाघ इंसानों को शिकार के तौर पर नहीं देखते, लेकिन किसी प्रकार का खतरा महसूस होने पर या शिकार के लिए अन्य जीव नहीं मिलने पर ये इंसानों पर भी हमला कर सकते हैं। तीस। ये पानी में नहाना भी पसंद करते हैं, यही नहीं ये एक कुशल तैराक भी होते हैं। ये बड़ी बड़ी नदियों को पार करने में सक्षम होते हैं। बाघ द्वारा पानी में अब तक एक दिन में सबसे लंबी दूरी तय करने का रिकॉर्ड लगभग 30 किलोमीटर का है। इकतीस। कई बार नदी पार करते समय इन पर मगरमच्छ का हमला होता है। मगरमच्छ से निपटने के लिए इन्हें कुछ अलग तरीके से काम करना पड़ता है। ये मगर के गले पर वार नहीं करते क्योंकि वह बहुत कठोर होता है, इसलिए ये मगरमच्छ को उल्टा करके उसके मुलायम पेट पर वार करते हैं। कई बार तो ये आँख फोड़कर उसे अंधा भी कर देते हैं। बत्तीस। टाइगर की कितनी प्रजाति होती है? आज बाघों की छह उप प्रजातियाँ हैं। साइबेरियाई बाघ Panthera tigris altaica, South China बाघ Panthera tigris amoyensis, Indo Chinese tiger Panthera tigris corbetti, Malayan बाघ Panthera tigris jacksoni, Sumatra tiger Panthera tigris sumatrae और Bengal tiger Panthera tigris tigris. तैंतीस।
साइबेरियन बाघ, साइबेरियन टाइगर दुनिया के सबसे बड़े बाघ होते हैं। इनकी लंबाई 3.5 मीटर तक हो सकती है और इसका वज़न 300 किलो तक हो सकता है। चौंतीस। इसके अलावा सुमात्रा इंडोनेशिया का एक आइलैंड में पाए जाने वाला बाघ दुनिया का सबसे छोटा बाघ होता है। एक वयस्क सुमात्रा बाघ की लंबाई दो मीटर और वज़न केवल 100 किलो होता है। पैंतीस। इन छह उप प्रजातियों के अलावा टाइगर के और भी सब स्पीसीज हुआ करते थे, लेकिन पिछले 80 वर्षों में बाघ की तीन उप प्रजातियाँ शिकार होने की वजह से विलुप्त हो चुकी हैं। बाली बाघ, जावा टाइगर, कैस्पियन बाघ। छत्तीस। बाघों के लार में एंटीसेप्टिक होता है। वे अपने घाव को चाटकर कीटाणु रहित कर सकते हैं। सैंतीस। बाघ की याददाश्त इंसानों की तुलना में तीस गुना अधिक होती है। अड़तीस। इनके दिमाग का वज़न 300 ग्राम होता है। उनतालीस। एक वयस्क बाघ एक बार में 40 किलो तक मांस खा सकता है। इसके बाद यह चार या पाँच दिनों के लिए दूसरा शिकार नहीं करता। चालीस। बाघ बिल्ली की एकमात्र प्रजाति है जिनका शरीर पूरी तरह से धारीदार होता है। शरीर के केवल बालों पर ही नहीं बल्कि उनकी पूरी त्वचा में भी धारियाँ बनी होती हैं।